Hello and welcome back. हम आस्वादन कर रहे थे एक संस्मरणात्मक लेख Vishnu Prabhakar जी का, जिसमें उन्होंने उग्र जी के बारे में लिखा है, उग्र जी के उग्र व्यक्तित्व के बारे में लिखा है। तो हम आगे देखते हैं वो क्या लिखते हैं। उग्र जी की व्यंग करने की क्षमता और उनकी अनोखी शैली के विवेचन का यह अवसर नहीं है। क्यों? क्योंकि कल ही उनकी मृत्यु हुई है और मृत्यु होने के पश्चात ही Vishnu Prabhakar जी ने ये लेख लिखा है। तो आज उग्र जी की व्यंग्य करने की क्षमता या फिर उनकी अनोखी शैली, लिखने का जो स्टाइल है, उस पर विवेचन करना उनका उद्देश्य नहीं है। मेरा ध्यान उनके व्यक्तित्व पर ही जाता है। उनकी भाषा को न सह पाकर भी उनके उग्र अहम और गतिमय व्यक्तित्व ने सदा मुझे प्रभावित किया। मैं उनकी भाषा से कभी सहमत नहीं हुआ, लेकिन फिर भी उनके उग्र अहम और उनकी गतिमय व्यक्तित्व, उनकी पर्सनैलिटी काफ़ी गतिमय थी। उनकी उग्र अहम, अहम भावना वो भी काफ़ी उग्र थी। इन दोनों ने सदा मुझे प्रभावित किया। नवंबर उन्नीस सौ उनचास में मैं मिर्ज़ापुर गया था। उन दिनों उग्र जी वहीं रहते थे। अपने अग्रज के साथ मैं उनसे मिलने पहुंचा। नौ वर्ष बाद मैं उनसे मिल रहा था। तब का वह मिलना भी क्षणिक ही था, लेकिन वह तुरंत ही पहचान गए और बड़े स्नेह के साथ स्वागत किया। बैठने के लिए कुर्सियां उठाकर लाए। अब देखिए, नौ साल बाद मेरी मुलाकात उनसे उन्नीस सौ उनचास में, नाइनटीन फोर्टी नाइन में मिर्ज़ापुर में हुआ। तो नौ साल बाद उनसे मुलाकात हो रही थी। वो मुलाकात भी क्षणिक ही थी, थोड़े समय के लिए ही थी, लेकिन वह तुरंत ही पहचान गए और बड़े स्नेह के साथ उन्होंने मेरा स्वागत किया। बैठने के लिए कुर्सियां लाए, खूब संस्मरण सुनाए, बहुत सारी कथाएं सुनाई, भोजन के लिए निमंत्रण दिया। कहा, मैं तुम्हें पकवान नहीं खिला सकता, प्रेम के साथ ज्वार बाजरे की रोटी खानी है तो स्वागत है। देखिए, उनकी स्टाइल ही ऐसी है, मैं तुम्हें पकवान नहीं खिला सकता, प्रेम के साथ अगर ज्वार बाजरे की रोटी खानी है तो स्वागत है। उनका वह स्नेह भरा निमंत्रण स्वीकार करके हमें खुशी होती, लेकिन चूंकि हमें आगे जाना था इसलिए इस सौभाग्य से वंचित रह गए। पर बातों में बड़ा आनंद आया। हम उस समय उनके उस निमंत्रण को, भोजन खाने के निमंत्रण को स्वीकार नहीं कर पाए, क्योंकि क-, हमें कहीं और भी जाना था। लेकिन स्वीकार करने पर हमें काफ़ी खुशी होती, क्योंकि एक ऐसे व्यक्ति ने हमें भोजन पर बुलाया है जो अक्सर गालियाँ बकता है, जो अक्सर बेमतलब गुस्सा होता है, और उसी व्यक्ति ने आज बड़े प्रेम से भोजन के लिए बुलाया।
लेकिन चूँकि हमें आगे जाना था, इसलिए इस सौभाग्य से वंचित रह गए। ये हमारा सौभाग्य ही था कि उन्होंने हमें कम से कम निमंत्रण तो दिया। पर बातों में बड़ा आनंद आया। तत्कालीन साहित्य के तथाकथित नेताओं को लेकर उन्होंने जो कुछ भी कहा वह रंच मात्र भी अनर्गल नहीं था। उस समय के तत्कालीन नेताओं के बारे में, पॉलिटिशियंस के बारे में उस समय उग्र जी ने जो बातें की वो एकदम सटीक था। मतलब कि जो कुछ उन्होंने कहा एकदम सत्य ही था। मुझे ऐसा लगा जैसे वे अब कुछ गंभीर हो गए हैं, जैसे बुद्धि को कुछ स्थायित्व तो मिल गया है, गालियाँ भी कुछ कम हो गई हैं। देखिए, नौ साल बाद जब उनसे मुलाकात हुई तब मुझे ऐसा लगा जैसे वे कुछ गंभीर हो गए हैं। नौ साल बाद मिलने पर जैसे उनकी बुद्धि को कुछ स्थायित्व तो मिल गया है, गालियाँ भी कुछ कम हो गई हैं, कहीं थक तो नहीं गए। तब मुझे लगा कहीं वो थक तो नहीं गए, ये आदमी तो बिन बात गालियाँ देता था, साहित्य काफ़ी अच्छी तरह से लिखता था, लेकिन बात करते वक्त बिना कोई वजह की गालियाँ बकता था, लेकिन आजकल थोड़ा गंभीर दिख रहा है, गालियाँ भी कम हो गई। लेकिन सिने जीवन के संस्मरण सुनाते हुए जब उन्होंने प्रसिद्ध अभिनेत्री श्रीमती दुर्गा खोटे की चर्चा की और बताया कि उसने एक दिन मुझसे सेट पर ही एक संबोधन बदलने के लिए कहा। वह चाहती थी कि अमुक व्यक्ति को उससे प्रिय न कहलवाया जाए। लेकिन फिल्म इंडस्ट्री में उनका जो अनुभव था बेचन शर्मा उग्र जी का, उस पर जब बातें हुई तो वो काफ़ी उग्र हो गए, अपना उग्र स्वभाव वे लेने लगे। खास करके जब उस समय की प्रसिद्ध सिनेमा आर्टिस्ट अभिनेत्री श्रीमती दुर्गा खोटे की चर्चा चल रही थी, तब उग्र जी ने कहा कि एक डायलॉग कुछ ऐसा था जो दुर्गा खोटे जी ने बदलने को कहा। स्क्रिप्ट राइटर के बतौर उग्र जी को डायलॉग बदलने की सलाह दी अभिनेत्री ने। क्यों? क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि कोई और एक्टर उससे ज़्यादा फेमस बने। तब उसे इतना गुस्सा आया। उस समय उग्र जी अपनी चिरपरिचित आवरणहीन उग्र भाषा का प्रयोग करने लगे। उस बारे में जब वो बात कर रहे थे फिल्म इंडस्ट्री से संबंधित, दुर्गा खोटे से संबंधित, तब वो इतने उग्र हो गए, गालियाँ आने लगी, गुस्सा आने लगा, अपना उग्र स्वभाव बाहर निकालने लगे। थोड़े समय पहले मुझे लगा था कि नौ साल बाद उनके स्वभाव में कुछ परिवर्तन आया है, लेकिन नहीं, जब विषय सिनेमा इंडस्ट्री पर आया तो वे काफ़ी उत्तेजित हो गए। उन्होंने अपने चिरपरिचित आवरणहीन उग्र भाषा, आवरणहीन मतलब कोई आवरण के बिना, कोई पॉलिशिंग वगैरह नहीं है, जो जो कहना है उसी तरह कह दिया, खरा खोटा कह दिया। श्रीमती दुर्गा खोटे और अपने लिए उन्होंने न संज्ञा का प्रयोग किया न सर्वनाम का, विशुद्ध पुल्लिंग और स्त्रीलिंग पर आ गए। मतलब कि कोई आदर देकर दुर्गा खोटे का नाम संबोधन नहीं किया, अपने लिए, स्वयं अपने लिए और दुर्गा खोटे के लिए विशुद्ध पुल्लिंग और स्त्रीलिंग पर आ गए। एकदम से गुस्सा आ गया उनको और उस बात को याद करते ही, दुर्गा खोटे की जो रिक्वेस्ट था उसे याद करते ही वे पुल्लिंग और स्त्रीलिंग पर आ गए, तू तू मैं मैं आ गए, मतलब कि गालियाँ बकने लगे उसके बारे में। मैं तब तक आर्य समाज के अति संयमी प्रभाव से काफ़ी मुक्त हो चुका था, लेकिन फिर भी अग्रज की उपस्थिति में एक और अग्रज के मुख से इस प्रकार की भाषा सुनकर सक पका गया। लेकिन उग्र यह भाषा न बोलें तो उन्हें पहचाने कौन। देखिए, मुझे नौ साल बाद जब उनसे मुलाकात हुई, कुछ क्षण के लिए तो मुझे लगा कि उनके स्वभाव में, उनकी जो बोलने की, उनके जो बोलने का तरीका है उसमें कुछ बदलाव आया है। लेकिन जैसे ही दुर्गा खोटे की बात चली तो वे काफ़ी उग्र हो गए। तब मुझे लगा कि अगर उग्र यह भाषा न बोलें तो उन्हें पहचानेगा कौन, वे पहचाने ही जाते हैं उनके इसी उग्र शैली के कारण। तो Vishnu Prabhakar जी कहते हैं, नौ साल बाद जब मैं उनसे मिला तब मैं भी मेरे जो आर्य समाजी जो मेरा व्यक्तित्व था उसमें भी थोड़ा बदलाव आया। अति संयमी, अति संयमी तो मैं नहीं रहा, मतलब कि काफ़ी सेल्फ कंट्रोल, काफ़ी सेल्फ डिसिप्लिन्ड आर्य समाजी मैं नहीं था उस समय। नौ साल पहले जब उनसे मुलाकात हुई तो मैं काफ़ी जेंटलमैन टाइप था, मैं इस, इस प्रकार की भाषा, गालियाँ सह ही नहीं पाता था। लेकिन नौ साल बाद मेरे कैरेक्टर में भी थोड़ा बदलाव आया। मैं आर्य समाज के अति संयमी प्रभाव से थोड़ा मुक्त भी हुआ। और अग्रज की उपस्थिति में, अग्रज मीन्स कोई सीनियर, कोई अपने से बड़ा, चाहे उम्र में हो या फिर पद में हो, जो अग्रज की उपस्थिति में एक और अग्रज के मुख से इस प्रकार की भाषा सुनकर अच्छा नहीं लगता है। कोई अपने से छोटा हो और उसकी अकल फिरी हो, वो कुछ कह दे तो हम सह लेते हैं, लेकिन अपने अग्रज जो अपने बुजुर्ग हैं वो जब ऐसा कहते हैं तो थोड़ा, थोड़ा दुख लगता है। कई वर्ष बाद ये दिल्ली आकर रहने लगे, तब उनसे बहुत मिलना होता था। कनॉट सर्कस के बरामदों में बहुत बार उनके साथ सैर की है। मित्रों और अग्रजों के प्रति उनके आक्रोश को बद्दी बद्दी गालियों में बहते हुए देखा है। मुझे देखते ही वह छींटाकशी करने से नहीं चूकते। अब कई कई वर्ष बाद दिल्ली में आकर रहे उग्र जी, तब उनसे बहुत मिलना होता था। कनॉट सर्कस के बरामदों में बहुत बार उनके साथ सैर भी की। मैंने कई बार देखा मित्रों और अग्रजों के प्रति उनके आक्रोश जो बद्दी बद्दी गालियों में बहते थे, बद्दी बद्दी गालियाँ देते थे अपने से सीनियर्स को, अपने मित्रों को। मुझे देखते ही वह छींटाकशी करने से नहीं चूकते थे। जैसे एक दिन बोले, क्या यह छिले हुए आलू जैसा चिकना चिकना मुंह लिए हुए घूम रहे हो। मतलब विष्णु प्रभाकर जी के मुंह के बारे में छींटाकशी करते हैं, टिप्पणी करते हैं कि क्या ऐसा छिले हुए आलू की तरह चिकना चिकना मुंह लिए घूम रहे हो। उनकी, उनके मुंह के बारे में, उनके फेस के बारे में इस प्रकार कहते हैं। उनकी भाषा की शैली देखो, क्या यह छिले हुए आलू जैसा चिकना चिकना मुंह लिए हुए घूम रहे हो। एक बार तो मुझसे इतने अप्रसन्न हुए कि तीव्र भर्त्सना का पत्र लिख भेजा। देखिए, मुझे एक बार तो मुझे उन्होंने एक तीव्र गुस्से में आकर एक पत्र लिख डाला। वो क्या था? 1957 में भारत के प्रथम स्वाधीनता संग्राम की शताब्दी मनाई गई थी। उस अवसर पर आकाशवाणी से अनेक रूपक प्रसारित हुए थे। सबसे पहला रूपक मैंने ही लिखा था। उसका बहुत सीमित क्षेत्र था, मुझे उसकी पृष्ठभूमि पर प्रकाश डालना था। तो 1957 में इंडिया का फर्स्ट इंडिपेंडेंस का जो एनिवर्सरी था, तो उसमें आकाशवाणी में एक छोटा सा रूपक, एक ड्रामा टाइप देना था और वो दिया था विष्णु प्रभाकर जी ने। मुझे उसकी पृष्ठभूमि पर प्रकाश डालना था। इंडिपेंडेंस स्ट्रगल की जो पृष्ठभूमि है उस पर प्रकाश डालने का दायित्व विष्णु प्रभाकर पर था। सामग्री बहुत कम उपलब्ध थी और फिर वह एक डॉक्यूमेंट्री रूपक ही था, एक डॉक्यूमेंट्री टाइप था। संयोगवश वह साप्ताहिक हिंदुस्तान में भी छपा। तो संयोगवश कोइंसिडेंटली वो साप्ताहिक हिंदुस्तान नामक एक काफ़ी फेमस पत्रिका थी, एक जर्नल थी, मैगजीन, उसमें भी वो रूपक छपा मेरा। उग्र जी ने उसे पढ़ते ही तुरंत मुझे वह भयानक पत्र लिखा। और जैसे ही उग्र जी ने उस जर्नल में मेरा वो वाला पढ़ा रूपक, उन्होंने मुझे भयानक पत्र लिखा। साथ ही साथ संपादक को भी खरी खोटी सुनाई। उस पत्रिका के संपादक को भी उन्होंने खरी खोटी सुनाई। उस पत्र का संबोधन इस प्रकार था। उग्र जी ने जो पत्र लिखा उसका जो संबोधन था वो इस प्रकार था, देखो जी महाशय विष्णु प्रभाकर, और अपने हस्ताक्षर इस प्रकार किए थे, वही उग्र चवन्निया पाठक। गुस्से में आकर उन्होंने मेरे उस आर्टिकल पर काफ़ी कुछ लिखा उस खत में, देखो जी महाशय विष्णु प्रभाकर, मतलब कि व्यंग्यात्मक रूप से मेरा मजाक उड़ाकर उन्होंने लिखा, मुझ पर गुस्सा आकर लिखा और अंत में लिखा वही उग्र चवन्निया पाठक। चवन्निया मतलब जिसका चवन्नी के जैसे ही जिसकी कीमत हो, बहुत कम कीमत। वही मैं तो एक मामूली सा पाठक हूँ, फिर भी मैं अपनी राय तुम्हारे उस आर्टिकल के बारे में देना चाहता हूँ। ऐसे करके उन्होंने एक लंबा सा पत्र लिखा। पते में मेरे नाम के साथ एक श्री के स्थान पर दस बार श्री लिखा था और उन्हें इतना गुस्सा आया था। वो भी उनका एक व्यंग्यात्मक शैली था। लेटर लिखा श्री श्री Vishnu Prabhakar लिखने के बजाय उन्होंने दस बार श्री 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 लिखा। मैं जानता था कि वह साप्ताहिक हिंदुस्तान के संपादक श्री बांके बिहारी भटनागर से अप्रसन्न हैं। शायद मेरे द्वारा की गई चॉकलेट की आलोचना से भी वह अप्रसन्न हुए हों। अन्यथा रेडियो के आदेश पर लिखा गया वह रूपक इस योग्य नहीं था कि उसकी चर्चा की जाती। अब मुझे लगा, मैंने उनकी जो कहानियाँ हैं, जो चॉकलेट हैं, उस पर जो क्रिटिकल एनालिसिस मैंने लिखा है, उस पर भी वो प्रसन्न नहीं होंगे और शायद मेरा ये जो रूपक है, जो साप्ताहिक हिंदुस्तान जर्नल में आया, उसके प्रति भी उन्हें अरुचि होगी, इसलिए उन्होंने ऐसा खत लिखा। फिर भी मैंने अपनी स्थिति स्पष्ट करते हुए उन्हें पत्र लिखा, परंतु न तो उन्होंने उसका कोई उत्तर दिया, न मिलने पर इस बात की चर्चा की। उसी तरह मुक्त भाव से मिलते रहे। अब देखिए, साहित्यकार होने के नाते हमारी मुलाकात निरंतर होती रहती थी। अगर मेरी कुछ बातें उन्हें पसंद ना आती तो वो खत लिखते थे गुस्से में, लेकिन इसका ये मतलब नहीं था कि हमारे बीच कोई दुश्मनी थी। हम मिलते रहते थे उसी तरह मुक्त भाव से। एक बार मैंने उनसे कहा, उग्र जी कृपया आप एक बार मेरे गरीब खाने पर भोजन करने पधारिए। तो एक बार मैंने उनसे रिक्वेस्ट किया कि हमारे घर में भोजन करने के लिए पधारिए। तब वह पान की दुकान पर पान खा रहे थे। एक पान मेरी ओर भी बढ़ाया, बोले सोच लिया है। तो उस समय वो पान की दुकान पर पान खा रहे थे। जब मैंने उन्हें इनवाइट किया तो एक पान मेरी ओर बढ़ाया और उन्होंने कहा चलो सोच लिया। मैंने कहा इसमें सोचने की क्या बात है, आप अग्रज हैं, आपको आना चाहिए। मैंने कहा भाई मैंने एक जस्ट खाना खाने का इनविटेशन दिया है, इसमें सोचने की क्या बात है, आपको आना चाहिए, आप हमारे सीनियर हैं, बुजुर्ग हैं। वह मुस्कुराए, केवल इतना ही कहा, ठीक है, अच्छा। मुस्कुराते हुए उन्होंने कहा चलो अच्छा मैं आता हूँ। लेकिन सहसा दूसरे व्यक्ति की ओर देखकर उन्होंने कहा, हमें बहुत से लोग बुलाते हुए डरते हैं। अब पान की दुकान में ही कोई और व्यक्ति भी उनका परिचित खड़ा था। उन्हें देखकर मुझे सुनाते हुए उन्होंने कहा कि हमें बहुत से लोग बुलाते हुए डरते हैं। उस व्यक्ति ने पूछा, क्यों भला क्यों डरते हैं? तलखी से बोले, सालों के घर में जवान लड़कियां बहुएं जो होती हैं। झट से उग्र ने जवाब दिया कि उनके घर में जवान लड़कियां और बहुएं होती हैं, तो इसीलिए मुझे घर बुलाने से डरते हैं। ऐसे थे उग्र जी, अपने ऊपर भी व्यंग्य करते थे। मतलब कि इनकी जो रचनाएं हैं उसमें काफ़ी मात्रा में अश्लीलता होती थी। तो ऐसे अश्लील लिखने वाले एक आदमी को कोई घर भला कैसे बुलाए, क्योंकि घर में औरतें स्त्रियां हैं। तो उग्र जी को ये भी पता था कि मैं ऐसा लिखता हूँ, मैं, लेकिन उग्र जी कहते हैं मैं जो लिखता हूँ वो सच लिखता हूँ, जो समाज में हो रहा है वही लिख रहा हूँ। लेकिन इसी सच्चाई के कारण, इतने नंगे तरीके से लिखने के कारण लोग उन्हें घर में बुलाने से भी डरते हैं।
मैं स्वीकार करूँगा कि मुझे यह सब अच्छा नहीं लगा, लेकिन उग्र जी तो उग्र जी थे। उनको अप्रतिभ होते हुए मैंने एक ही बार देखा। मुझे उनका उस समय का वो डायलॉग बिल्कुल पसंद नहीं आया, लेकिन क्या करें, उग्र जी तो उग्र जी हैं। बस एक बार उग्र जी को अप्रतिभ होते हुए मैंने देखा है। मतलब कि अक्सर ऐसा होता था कि उग्र अपनी भाषा में, उग्र शैली में दूसरों को एकदम से हताश कर देते थे, लेकिन एक बार मैंने ऐसा पाया जहाँ खुद उग्र जी एकदम से बेजुबान हो गए। आकाशवाणी पर कवि सम्मेलन था। दिल्ली के सभी प्रमुख साहित्यकार निमंत्रित थे। उग्र जी थे, दद्दा मैथिली शरण गुप्त भी थे। सम्मेलन समाप्त होने पर अपने स्वभाव के अनुसार दद्दा सबसे मिलते घूम रहे थे। मैंने कहा, दद्दा उग्र जी भी आए हैं। तो एक बार यूँ हुआ कि दिल्ली में एक आकाशवाणी का कवि सम्मेलन था, उसमें सभी प्रमुख कवि आए हुए थे और आपको पता है मैथिली शरण गुप्त काफ़ी फेमस राष्ट्रकवि के नाम से जाने जाते हैं और वो आए थे। तो मैंने कहा दद्दा जी से, मैथिली शरण गुप्त जी से कि देखो उग्र जी भी आए हैं। और दद्दा क्या कर रहे थे, सभी से मिलते मिलते घूम रहे थे अपने स्वभाव अनुसार। दद्दा तुरंत यह कहते हुए कहाँ है, उनकी ओर लपके और उन्हें सामने पाकर बड़े स्नेह से उनसे बातें करने लगे। कुशल समाचार पूछा और बोले, कभी गरीब खाने पर जूठन गिराने आइए ना। और दद्दा ने उन्हें इनवाइट किया उग्र जी को कि हमारे गरीब खाने में भी कभी भोजन करने आइए ना। उग्र जी ने क्या जवाब दिया था ठीक शब्द याद नहीं है, निश्चय ही यह संयत उत्तर था। और उग्र जी ने शायद अपने स्वभाव के मुताबिक कुछ ऐसा जवाब दिया कि मैथिली शरण गुप्त जी दद्दा जी को काफ़ी बुरा लगा और उन्होंने काफ़ी संयमित होकर जाते जाते कहते गए और वे चलते चलते जाते जाते कहते गए, महाराज जी आपने अपनी प्रतिभा का बड़ा दुरुपयोग किया है। कितने संयत भाषा में, कितने सेल्फ कंट्रोल्ड होकर मैथिली शरण गुप्त जी ने ये मैसेज जाते जाते उग्र जी को दे दिया कि तुम काफ़ी प्रतिभाशाली हो भाई, लेकिन तुमने अपने प्रतिभा का बड़ा दुरुपयोग किया है, भाषा का काफ़ी बड़ा दुरुपयोग तुमने किया है। उग्र जी हतप्रभ से देखते ही रह गए। अब उग्र जी के पास इसका कोई आंसर ही नहीं था, ठगे से रह गए और दद्दा आगे बढ़ गए। यद्यपि इस स्पष्टता के पीछे स्नेह ही था, फिर भी इसके दंश में कचोट तो था ही, पर उग्र जी एक शब्द नहीं बोले। अब मैथिली शरण गुप्त जी काफ़ी आदरणीय व्यक्ति थे, कवि थे, सीनियर थे और सभी उन्हें बहुत मानते थे। और गुप्त जी ने जाते जाते यूँ कह दिया, महाराज जी आपने अपनी प्रतिभा का बड़ा दुरुपयोग किया है। अक्सर क्या होता है, प्रतिभा का सदुपयोग किया जाना चाहिए, लेकिन आपने दुरुपयोग किया है। वे कहते कहते चले गए, लेकिन उग्र जी एकदम से स्तब्ध रह गए।
अंतिम बार मैं उनसे जयपुर में मिला था, तब उन्हें पहली बार दिल का दौरा पड़ा था। एक छोटे से कमरे में वे लेटे थे, आसपास कई मित्र थे। उन्हें देखकर यही लगता था कि वह अस्वस्थ हैं। अब अंतिम बार मैं उनसे जयपुर में मिला, तब उन्हें पहली बार हार्ट अटैक हुआ था। एक छोटे से कमरे में लेटे थे, आसपास कई मित्र थे। उन्हें देखकर यही लगता था कि वह अस्वस्थ हैं। वैसा ही जीवन, वही मुक्तता। मुझे देखकर वह उठ बैठे और काफ़ी देर तक बड़े स्नेह से बातें करते रहे। स्नेह उनमें निश्चय ही था, परंतु उनका व्यंग्य विद्रूप वाला रूप इतना उभर कर सामने आता था कि शेष सब कुछ उसमें छिप कर रह जाता था। इस संस्मरण में Vishnu Prabhakar यही हाईलाइट करना चाहते हैं कि उग्र जी काफ़ी उग्र, व्यंग्यात्मक, अश्लील तरीके से गालियाँ देते हैं, लेकिन उनके अंदर स्नेह की भावना काफ़ी मात्रा में है। लेकिन होता यह है कि व्यंग्य वाला रूप, उनका विद्रूप वाला रूप इतना उभर कर सामने आता है कि उनका स्नेहिल रूप एकदम से दिखता ही नहीं है। उनके साहित्य की शक्ति बेशक व्यंग्य पर आधारित थी, लेकिन उनमें और भी गुण थे। वह तीव्र समाज सुधारक और खरे देशभक्त थे। अब ये देखो, उग्र जी तीव्र समाज सुधारक थे, देशभक्त थे, लेकिन इतना सब होते हुए भी उनका जो अश्लील रूप है, वो क्या लिखते हैं, कैसे लिखते हैं, कैसे गालियाँ देते हैं, वो उनके व्यक्तित्व का वो पक्ष इतना उभर कर सामने रहता है कि उनके अच्छे गुण को कोई देखता ही नहीं। विस्तार के बावजूद शैलीकार के रूप में सदा जीवित रहेंगे। चंद हसीनों के खतूत, महात्मा ईसा, ये सब, अ, ये सब उग्र जी की फेमस रचनाएँ हैं। चंद हसीनों के खतूत, महात्मा ईसा, बुधवा की बेटी और अपनी खबर, उनकी जो आत्मकथा है, जैसे उनकी रचनाएँ उनकी प्रतिभा का जयघोष करती रहेंगी। उसकी माँ जैसी उनकी जो कहानी है, उनके उस रूप को उजागर करती है जिसकी ओर हमारा ध्यान नहीं गया। ये सब श्रेष्ठ रचनाएँ हैं, लेकिन इस व्यक्ति की गालियों के कारण, इस व्यक्ति की अश्लीलता के कारण आलोचक वर्ग ने इस एक व्यक्ति को इतना साइडलाइन कर लिया कि साहित्य में, हिंदी साहित्य में जो स्थान बेचन शर्मा उग्र को मिलना चाहिए था वो नहीं मिला। इस बात पर कई विद्वानों ने कई राय व्यक्त की है कि बेचन शर्मा उग्र जैसे व्यक्तित्व को जो स्थान मिलना चाहिए था वो वास्तव में नहीं मिला। वस्तुतः उनका व्यक्तित्व अद्भुत मनोग्रंथियों का समूह था। उन्होंने जिस स्नेह समादर की अपेक्षा की वह उन्हें न तो जीवन में मिला न साहित्य में। न उन्हें जीवन में स्नेह मिला न साहित्य में। जीवन में कैसे स्नेह मिलता जब उनकी खुद की माँ ने लाचार होकर उन्हें बचपन में बेच दिया था।
तो ऐसे एक बालक को जीवन में स्नेह कैसे मिल सकता है? वह जीवन भर अविवाहित रहे, पर उस स्थिति को सह नहीं पाए। वो जीवन भर अविवाहित रहे, लेकिन शायद उसे वो पसंद न था अविवाहित रहना, लेकिन रहना पड़ा अविवाहित। लेकिन उन्हें उस स्थिति को, लेकिन उस अविवाहित रहने की स्थिति को, अविवाहित रहना मतलब अकेले हो जाना जीवन में, तो वो सह नहीं पाए। वह उन आक्रमणों की उपेक्षा भी नहीं कर सके जो उन पर हुए। उन पर कई तरह से आक्रमण हुए, उनकी शैली को लेकर, उनकी अश्लीलता को लेकर, उनके साहित्य को घासलेटी साहित्य, अश्लील साहित्य नाम दिया गया। अंतर में टूट जाने पर भी अपनी उपस्थिति का अनुभव कराने का कोई अवसर नहीं चूके। दे, देखिए, इसी लेख में Vishnu Prabhakar जी ने ये भी कहा है, हाँ, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उपेक्षा पाकर अपेक्षा की चिंता नहीं करते। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जब उनकी उपेक्षा की जाती है, उन्हें नेग्लेक्ट किया जाता है, तो वे इस उपेक्षा को पाकर अपेक्षा की चिंता नहीं रखते, फिर वो छोड़ देते हैं, चलो मुझे कोई नहीं मानता तो रहने दो। लेकिन उग्र जी ऐसे नहीं थे। उनकी उपेक्षा समाज ने की, उनकी उपेक्षा सा-, साहित्य के पारखियों ने की, उनकी उपेक्षा आलोचकों ने की, लेकिन उग्र जी माने नहीं। अंतिम दिन तक वो यही कोशिश करते रहे कि उनका जो अस्तित्व है वो लोग जाने, उनका साहित्य में जो स्थान है, जो हक मिलना चाहिए वो मिले, उसके लिए वो निरंतर लड़ते रहे। और उनकी इस गाली देने के व्यक्तित्व के पीछे शायद यही रहा होगा, वे अंदर से टूटे हुए व्यक्ति थे। वो जीवन में स्नेह नहीं मिला उन्हें, न साहित्य में स्थान मिला। अंतर में टूट जाने पर भी अपनी उपस्थिति का अनुभव कराने का कोई अवसर नहीं चूके। इसीलिए उनका व्यंग्य दंश अत्यंत विषैला और किसी सीमा तक दिशाहीन भी हो उठता था। उनका व्यंग्य दंश इसी कारण काफ़ी पॉइजनस था, उनकी भाषा में काफ़ी पॉइसन था। साहित्य में भी जब आता था और जब आम तौर से जब वो बात करते थे तो काफ़ी गालियाँ और काफ़ी पॉइजनस भाषा का उपयोग करते थे, शायद इसलिए कि वो अंदर से टूटा हुआ व्यक्ति था और किसी सीमा तक वो दिशाहीन भी था उसका साहित्य। लेकिन जैसे झाग के नीचे शुद्ध सलिल बहता है, उसी तरह उनके इस अनगढ़ अनियंत्रित जीवन के पीछे एक सशक्त लेखक, एक देशभक्त और एक स्नेही मनुष्य का हृदय भी छलकता था। देखिए, जैसे झाग के नीचे, झाग होता है ना, जो फोम होता है, उसके नीचे शुद्ध सलिल बहता है, शुद्ध पानी बहता है। ऊपर से लहरों के कारण ऐसा लगता है कि कोई फॉर्म क्रिएट हो गया है, लेकिन नीचे शुद्ध जल होता है। ठीक उसी प्रकार उनके अनगढ़ अनियंत्रित जीवन के पीछे एक सशक्त लेखक, एक देशभक्त और एक स्नेही मनुष्य का हृदय भी छलकता था।
उन्होंने नए सिरे से फिर लेखनी उठाई थी, पर कल भगवान अचानक ही उन्हें हमारे बीच से उठा ले गए। लेकिन साहित्य के इतिहास में वे सदा जीवित रहेंगे। कल उनकी मृत्यु हो गई, भगवान ने उन्हें हमारे बीच से उठा लिया, लेकिन साहित्य के इतिहास में वे सदा जीवित रहेंगे, चाहे अपने घासलेटी साहित्य के कारण ही क्यों ना हो, चाहे अपने विषैले भाषा के कारण ही क्यों ना हो, लेकिन उग्र जी अपनी उग्र स्वभाव के कारण ज़रूर जीवित रहेंगे। और Vishnu Prabhakar जी ये भी कहते हैं कि उनका व्यक्तित्व काफ़ी स्नेहिल था, लेकिन उनकी विषैली भाषा के कारण लोग शायद उसे समझ नहीं पाए और व्यक्ति टूटा हुआ व्यक्ति था, आजीवन अविवाहित रहा और वो सह नहीं सके अकेलापन। बचपना में जो प्यार मिलना था वो नहीं मिला और साहित्य में जो स्थान मिलना था वो नहीं मिला, ऊपर से कीचड़ उछाला गया उन पर। तो इसीलिए व्यक्ति अपना क्रोध, आक्रोश अपने साहित्य में दिखाता रहा, अपने जीवन में दिखाता रहा। लेकिन Vishnu Prabhakar जी कहते हैं कि सच तो यह है कि वो हमारे बीच नहीं रहे, लेकिन साहित्य के इतिहास में Bechan Sharma Ugra हमेशा जीवित रहेंगे। Pandey Bechan Sharma Ugra पर ये जो संस्मरणात्मक लेख है, इसे Bangalore Central University के सैयद सबा के आग्रह के मुताबिक अपलोड किया गया है। So this one is dedicated to Syed Saba. दूर दराज से जब ऐसे रिक्वेस्ट आते हैं तो काफ़ी अच्छा लगता है। So best of luck for your exams. Bye.